हाय एवरीवन, आज मैं बच्चों के लिए एक स्पेशल रेसिपी लेकर आई हूँ, Bread Pizza Lollipop. एक बार दोस्तों आप अपने घर में इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, बच्चों को बना के खिलाइएगा, उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आएगा क्योंकि एक तो इसका न्यू लुक है और ऊपर से ये pizza है तो pizza तो हर किसी को पसंद होता है। उम्मीद करती हूँ आपकी रेसिपी पसंद आएगी। तो चलिए मेरे किचन में और देखते हैं मैंने किस तरीके से Bread Pizza Lollipop को बनाया है। Bread Pizza Lollipop बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर फिलिंग बना के तैयार करेंगे। तो उसके लिए मैंने एक कप paneer लिया था और paneer को आपको बिल्कुल छोटे छोटे क्यूब्स में आपको कट कर लेना है, ज़्यादा बड़े चंक्स मत रखिएगा, बिल्कुल छोटे छोटे रखिएगा। और अब हम इसे मैरिनेट करेंगे। तो मैरिनेशन के लिए यहाँ पर मैंने एक टेबलस्पून भर के डाला है pizza सॉस। तो यहाँ पर एक से डेढ़ टेबलस्पून आप pizza सॉस लिएगा। एक टेबलस्पून यहाँ पर मैंने बारबेक्यू सॉस लिया है, उसकी जगह पे आप एक टेबलस्पून टोमेटो केचप भी ले सकते हैं। यहाँ पर वन फोर टीस्पून नमक डाल दिया, वन फोर टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर, वन फोर टीस्पून सफ़ेद काली मिर्च का पाउडर है और एक टीस्पून यहाँ पर मैंने मिक्स्ड हर्ब डाला है। उसकी जगह पे आप इटालियन हर्ब्स या फिर ऑरिगेनो भी यूज़ कर सकते हैं। इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स करके दस पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दीजिए। यहाँ पर मैंने आज paneer लिया है, आप इसकी जगह पे चिकन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब मैंने यहाँ पर एक फ्राई पैन में एक टेबलस्पून ऑयल डाल दिया है और अब मैं यहाँ पर एक हरी मिर्च जिसे बारीक बारीक मैंने चॉप कर रखा है, दो लहसुन की कलियाँ जिसे मैंने बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर लिया था और उसी के साथ साथ एक इंच का अदरक का टुकड़ा था उसे भी बिल्कुल महीन महीन मैंने इसे चॉप कर रखा है। इन सबको अब हम कुछ सेकंड्स के लिए फ्राई कर लेंगे, इनका कलर चेंज नहीं करना है। अब हम यहाँ पर डालेंगे प्याज। तो यहाँ पर एक मीडियम साइज़ की प्याज थी जिसे बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर रखा है। हर वेजिटेबल को आपको बिल्कुल फाइनली चॉप करना है, ज़्यादा बड़े बड़े पीसेस में मत रखिएगा। और इसे अब हम फ्राई कर लेंगे तब तक जब तक जो प्याज है हमारी हल्की हल्की सी सॉफ्ट होनी शुरू ना हो जाए। कलर चेंज नहीं करना है प्याज का। अब हम यहाँ पर डालेंगे शिमला मिर्च। तो यहाँ पर आज मैं ग्रीन शिमला मिर्च का यूज़ कर रही हूँ, आप कोई से भी कलर का यूज़ कर सकते हैं। आधा कप शिमला मिर्च है जिसे बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर रखा है, इसे भी अब हम कुछ मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर तकरीबन दो मिनट के लिए इसे मैं फ्राई कर लेती हूँ। सो यहाँ पर देखिए दो से तीन मिनट के बाद आपको क्या करना है, जो हमने अपना paneer मैरिनेट करके रखा है वो डाल देना है और डाल के इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। इस पॉइंट पे आप नमक चेक कर लेगा, अगर नमक आपको कम लग रहा है तो आप यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं। और इसे आप अच्छी तरीके से मिक्स करिए और कम से कम दो से तीन मिनट के लिए इसे पका लीजिए। इसे ढकने का ज़रूरत नहीं है, बस जितना भी एक्स्ट्रा मॉइस्चर है वो पूरा इवेपोरेट हो जाना चाहिए। यहाँ पर आपको तेल का इस्तेमाल बहुत ही कम करना है, ज़्यादा तेल मत यूज़ करिएगा। तो देखिए यहाँ पर जो हमारा paneer है अच्छी तरह से पक गया है, तो बस गैस को ऑफ़ कर दिया, इसे ठंडा कर लेंगे। तो चलिए अब एक बैटर बनाते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक कप मैदा लिया था, उसमें मैंने नमक डाल दिया है आधा टीस्पून, आधा टीस्पून ऑरिगेनो डाल दिया है या मिक्स्ड हर्ब आप डाल सकते हैं, आधा टीस्पून यहाँ पर चिली फ्लेक्स डाला है। पहले सब कुछ अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक सेमी थिक यहाँ पर हम बैटर बना के रेडी करेंगे। तो देखिए आप देख सकते हैं ये सेमी थिक एक बैटर है। थोड़ा सा बैटर हम यहाँ पर एक कटोरी में निकाल लेंगे, आगे चल के हमें इसे यूज़ करना है। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा ही निकालना है, ज़्यादा नहीं निकालना है।
तो और जो बाकी बचा हुआ जो बैटर है, ये गाढ़ा बैटर, इसमें हम थोड़ा सा और पानी डालेंगे और एक पतला घोल बनाकर रेडी कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारी स्लरी बनकर रेडी हो गया है। इसी तरीके का पतला घोल हमें बनाना है और दूसरा वाला हम आगे चल के यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले अब आपको क्या करना है कि एक ब्रेड लेना है और ब्रेड को आपको गोलाई में कट कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने इस कैप का यूज़ किया है, आप कुकी कटर का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर कोई बड़ी सी स्टील की कटोरी है या ग्लास है, इस तरीके से आपको कट कर लेना है, एक राउंड शेप में ले लेना है और जो बचा हुआ ब्रेड है उससे हम ब्रेड क्रम्स बनाएंगे, इसे आप वेस्ट नहीं करेंगे। तो यहाँ पर मैं एक और दिखाती हूँ, इस तरीके से आपको कट कर लेना है बिल्कुल राउंड में। तो यहाँ पर मैं टोटल आठ ब्रेड का इस्तेमाल कर रही हूँ, तो बाकी ब्रेड को भी मैं इसी तरीके से रेडी कर लूँगी। तो देखिए यहाँ पर ब्रेड मैंने रेडी कर लिया है, एक ब्रेड मैंने लिया है। सबसे पहले हम यहाँ पर सिंपल वाला देखते हैं। यहाँ पर मैंने फिलिंग रख दिया है, तो एक टेबलस्पून फिलिंग रख दिया है। फिलिंग ज़्यादा मत रखिएगा, कहीं ऐसा ना हो कि फिलिंग आपकी फिर Bread Pizza से बाहर निकलने लग जाए। एक टेबलस्पून भर के रख दिया है बीच में को। अब आपको इसके ऊपर एक चीज़ का स्लाइस रख देना है छोटा सा, इसके जगह पे आप मोज़रेला भी रख सकते हैं। दूसरा ब्रेड का स्लाइस लेना है और जो हमने एक गाढ़ा वाला जो बैटर बनाया था उसको आपको इस तरीके से दूसरे ब्रेड के कॉर्नर्स पे लगा देना है। ये एक टाइप से ग्लू का काम करेगा ताकि जो हमारी दोनों ब्रेड है वो एक दूसरे में अच्छी तरीके से चिपक जाए। अब आपको इसको इस तरीके से रख देना है, अच्छी तरीके से साइड में प्रेस करिएगा, मेक श्योर कि बिल्कुल भी खुलना नहीं चाहिए और जेंटल हाथ से करना है, बिल्कुल सॉफ्टली। और देखिए यहाँ पर जो एक Bread Pizza है वो इस तरीके से बनकर रेडी हो गया है। तो बस अब मैं आपको एक नया तरीका दिखाती हूँ जो बच्चों को बहुत पसंद आएगा। तो सबसे पहले आपको एक ब्रेड का स्लाइस ले लेना है इस तरीके से। और अब आपको यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ वुडन वाला जो फोर्क होता है, आप इसकी जगह पे आइसक्रीम पॉप्सिकल्स भी ले सकते हैं। इसमें आप थोड़ा सा अपना ग्लू लगाइए जो मैदे का बैटर हमने बनाया था, और इस तरीके से आपको स्टिक कर देना है। अब इसके ऊपर हम रख देंगे अपना फिलिंग। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर मैं फिलिंग रख रही हूँ मिडल में को, और इसके ऊपर अब हम रख देंगे चीज़ का स्लाइस। तो यहाँ पर आज मैं चेडर चीज़ यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो मोज़रेला या प्रोसेस चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं। दूसरे ब्रेड के स्लाइस में सेम हम वो बैटर लगाएंगे कॉर्नर्स पे अच्छी तरीके से, देखिए, और फिर हम इसको स्टिक कर देंगे। तो ये बच्चों को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है क्योंकि इसमें पॉप्सिकल्स लगा हुआ है और ये देखने में भी और प्रेजेंट करने में भी बहुत अच्छा लगता है। बट अगर आपके पास पॉप्सिकल्स नहीं हैं तो जैसे कि मैंने आपको पहले वाला दिखाया उसमें मैंने पॉप्सिकल्स नहीं लगाया था, आप उस तरीके से भी बना सकते हैं। यहाँ पर आज मैंने इसको राउंड शेप दिया है, आप चाहें तो इसको स्क्वायर शेप में भी कट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब आपको एक Bread Pizza Popsicle उठाना है, उसे स्लरी में इस तरीके से डिप करना है, एक्स्ट्रा स्लरी निकाल देना है और दूसरे हाथ से आपको उसके ऊपर अच्छी तरीके से ब्रेड क्रम्स लगा देना है। ये आराम से स्टिक हो जाएगा। एक बात का आपको ध्यान रखना है कि एक हाथ से तो आप स्लरी का काम करेंगे और दूसरे हाथ से आप ब्रेड क्रम्स का काम करेंगे।
एक ही हाथ से अगर आप दोनों करने जाएंगे तो बहुत ज़्यादा मेसी हो जाएगा, तो इस बात का ध्यान रखना है। देखिए यहाँ पर मैं किस तरीके से डिप कर रही हूँ और एक्स्ट्रा स्लरी आप निकाल दिएगा। इस तरीके से ब्रेड क्रम्स उसके ऊपर स्प्रेड कर दीजिए और इसे आप दूसरी प्लेट पे रखते चले जाइएगा। तो देखिए बहुत ही सिंपल है। देखिए इससे क्या होता है ना, हम इस तरीके से इसको ब्रेड क्रम्स में कोट कर रहे हैं, उससे क्या होगा, जब हम इसे फ्राई करेंगे तो ये बिल्कुल भी खुलेगा नहीं, ये बिल्कुल अच्छी तरह से सील हो जाएगा। तो देखिए ये लास्ट है, इसे भी मैं कर देती हूँ और इसी तरीके से सारे कर लेंगे। अब हम बहुत आसानी से ये चिपक जाएगा। देखिए बहुत आसान भी है, हमारा कोई भी ब्रेड यहाँ पर वेस्ट नहीं हुआ है, हमने पूरा का पूरा इस्तेमाल किया है ब्रेड का। बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और आप इसे कभी भी गेस्ट आ रहे हो तब भी आप उन्हें बना के सर्व कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने सारा इस तरीके से रेडी कर लिया है। आप इसे फ्रीज़ कर सकते हैं पंद्रह से बीस दिन के लिए इस तरीके से, और जब भी आपको बनाना हो डायरेक्ट आप फ्रीज़र से निकाल के इसको फ्राई करके निकाल सकते हैं। अब यहाँ पर इसे हम फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए यहाँ पर मैंने पैन में जो तेल गरम किया था वो मीडियम फ्लेम पे गरम किया था। तेल बहुत अच्छी तरीके से आपको गरम करना है क्योंकि यहाँ पर अभी हमें कोई भी कुकिंग नहीं करनी है, बस हमें अपने Bread Pizza पॉप्सिकल्स को फ्राई करना है, एक अच्छा सा कलर लाना है। तो देखिए एक मिनट के बाद मैंने इन्हें पलट दिया था और आप देख सकते हैं कितनी अच्छे तरीके से सिजल हो रहे हैं, इनमें कितना अच्छा कलर आ रहा है और आप देख सकते हैं बिल्कुल भी फटे नहीं हैं। यहाँ पर बहुत अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है, तो मैंने इन्हें ऑयल से निकाल दिया है और इसी तरीके से अब मैं बाकी भी कर लूँगी। तो देखिए यहाँ पर बहुत कम समय में ये फ्राई होकर रेडी हो जाएगा। आप इसे किचन टॉवल के ऊपर निकाल दिएगा ताकि जो भी एक्सेस ऑयल है वो सोक हो जाए। तो देखिए यहाँ पर हमारा ये दूसरा बैच भी रेडी हो गया है। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा यहाँ पर Bread Pizza पॉप्सिकल्स बनकर तैयार हो गया है। बच्चों को ज़रूर बना के खिलाइएगा, उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। बहुत ही हल्का फुल्का फ्लेवर है, ज़्यादा मिर्च मसाला मैंने यहाँ पर इस्तेमाल नहीं किया है। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ उसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अगर आप भूल गए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।